लेकिन पहले आज के बिग स्टॉक्स आज क्या क्या लेके चल रहे हैं हम लोग आज दो कैश मार्केट के स्टॉक्स हैं अशीश सबसे पहले सूला विनियाड इसको मैं ग्रीन लेके चल रहा हूँ उसका कारान बहुत सिंपल है यह जो ट्रेड हो रही है क्लीन आउट ट्रेड है एक ही चीजय है दो आसे में ब्लॉक विंडू में अगा तो विंडू में वो तो तो ख़्यार किसोю को मुकाई नहीं मिलेì गा उसके बाद मेरे खाइस से क्योंकि… एक पॉरसका थौड़ासा लंबा चार्ट ले आई है मैरे खाइससे तीन महीनें का चार्ट यहुद्स्तॉक आपने हार लेवेल से एक कियि क्लीनाउट जो है हलाकि अभी भी तीन मेने में गयन कर रहा लेकिन किया था कैसे वेदानता की ब्लॉक डील वो सुधर्शन केमिकल्स की या तो प्रमोटर माल चोड़ेगा या फिर बड़े इंवेस्टर माल चोड़ेगा क्योंकि अब वो साइलेंट पिरिट खत्म हो चुका यहां पर तो इसके लिए अच्छा बहुत लोग को लगता है कि क्या इसका मतलब मार्केट में टॉप बन गया यही गलती पिछली बार भी किये थी हमने कि इतने सारे इंसाइडर्स बेच रहे हैं अब तो स्टॉक्स टॉप आउट होगे व पीबी फिंटेक और पीबी फिंटेक जितनी भी न्यू एज कंपनी है उसमें मेरा सबसे पसलंदीदा स्टॉक रहा है अलोंग विज जो मैटो और उसका कारण यह है कि इस कंपनी ने प्रॉफिटेबिलिटी दिखाने शुरू किये ठीके और अब सिटी की एक रिपोर्ट यह 1150 का टार्गेट है इनका लाइसेंस अपग्रेड हुआ है पॉलिसी बजार का जो है ना रेगुलेटर की मनजोरी में लिए और अब एक कंपॉजिट इंशूरेंस ब्रोकर इसका लाइसेंस है इनके पास तो इसके हिसाब से सिटी को लगता है कि यह स्वीट स्पॉट मे है तो इसके लिए इसको इन्होंने पॉजिटिव व्यू दिया तो यह दो क्रीन स्टॉक्स हो गए हमारे आज सूला विनियार्ड और पीवी फिंटेक अरे वार दोनों वैसे आगे खबरों में डिटेल में चर्चा भी होती चलेगी लेकिन आज की बहतरीन बिग स्टॉक्स है सूला विनियार्ड और पॉलिसी बजार यानि की पी बी फिंटेक चलिए और इंटरेस्टिंग स्टॉक्स डिसकस कर लिए जाए ये तो दो हैं आपकी स्क्रीन पर आज के बिग स्टॉक्स लेकिन आज के टॉप कॉल्स की शुरुवात करने के लिए पहरे तो पैनल को दि